Hello dear student, welcome to AEC Plus digital platform of advance engineering classes. I hope आप अच्छे होंगे, मस्त होंगे और अपने प्रिपरेशन में व्यस्त होंगे। आपकी प्रिपरेशन को और बूस्ट करने के लिए, इफेक्टिव बनाने के लिए AEC Plus लेकर आया है आगाज सीरीज। इसमें हम लोग देखने वाले हैं टीसीएस ऑल ओवर इंडिया जितने भी एग्जाम कंडक्ट करवा चुकी है, हम लोगों ने सब्जेक्ट वाइज एनालिसिस करके एक सीरीज बना दिया है जिसका नाम है आगाज। इससे आपको 2024 में कोई भी एग्जाम अगर आप टारगेट कर रहे हैं, चाहे वो SSC JE हो, RRB JE हो या कोई भी स्टेट AE हो, आपको बहुत हेल्प होने वाला है। यानी कि जो टीसीएस का आपका डर है, जो टीसीएस फोबिया है, उसको दूर करने के लिए हम लोगों ने सारे मेहनत कर लिए हैं। बस अब आपकी बारी है, आपका काम है कंटिन्यूटी बना के रखिए और साथ में प्रैक्टिस करिए। जो भी मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको लिखा रहा हूं उसको आपको क्या करना, नोट डाउन करते रहना, क्योंकि आपको लास्ट टाइम एग्जाम से पहले रिवीजन करने में जो आप शॉर्ट नोट्स बना रहे हैं उससे बहुत हेल्प होना है। ओके, चलिए लास्ट क्लास में हम लोग कितना पांच क्लास हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। क्या देख रहे थे लास्ट क्लास में हम लोग? Precipitation and its measurement देख रहे थे, पार्ट थ्री कंप्लीट कर चुके थे। आज हम लोग उसका पार्ट फोर देख रहे हैं। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन का अरेंजमेंट आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा, बस क्वेश्चन का रिपीटेशन नहीं होना चाहिए, हमको क्वेश्चन से मतलब है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन 41 नंबर। Isopluvial map is, isopluvial map क्या है इसके बारे में आपसे पूछ रहा है गिवन ऑप्शन से। आइसोप्लुवियल मैप समझिए क्या होता है। जैसे ये आपका क्या है, कैचमेंट है। ये पॉइंट पे जहां पे इंटेंसिटी को इंटेंसिटी सब सेम होना चाहिए, जो इंटेंसिटी जो आपका है, जो रेनफॉल इंटेंसिटी है वो सबका बराबर होना चाहिए। उस लाइन को ज्वाइन करने को बोलते हैं आइसोप्लुवियल लाइन और उसी को पढ़ने के मीडियम को बोलते हैं मैप। इसका मान लिया आप लोग, मान लिए एम एम पर आवर, इसका भी आपका लाइन का I one, इसका भी है एम एम पर आवर, ये लाइन है I one, इसका भी है आपका इंटेंसिटी पर आवर। यानी कि जो इंटेंसिटी, सेम इंटेंसिटी जो आपका पॉइंट है, इस पॉइंट को ज्वाइन करने वाले लाइन को आइसोप्लुवियल लाइन और आइसोप्लुवियल मैप बोलते हैं। तो क्या इसका ऑप्शन हो जाएगा, a line joining the equal intensity of rainfall, equal intensity of rainfall, यानी ए इसका क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। क्या, A is the correct answer. Isopluvial, इसको आपको ध्यान रखना, आइसो मीन्स क्या होता है, सेम, आइसो, आइसो मीन्स होता है सेम, और प्लुवियल मीन्स होता है सर आपका line joining of equal intensity of rainfall, उस लाइन को हम लोग क्या बोलते हैं, आइसोप्लुवियल लाइन, और उस स्टडी को बोलते हैं आइसोप्लुवियल मैप। इसको आपको ध्यान रखना है। यहीं पे ऐसे ऐसे ही आपका क्या होता है, जब आपका जब आपका सेम जो आपका रेनफॉल मैग्नीट्यूड है, इसका मान लिया सेंटीमीटर में है या एमएम में, जो भी आपका यूनिट मानना है, इस लाइन को जो ज्वाइन करता है सेम सेम आपका रेनफॉल मैग्नीट्यूड को जो लाइन ज्वाइन करता है उसको बोलते हैं आइसो हाइट बोलते हैं। क्या, आइसो हाइट बोलते हैं, इसको बोलते हैं आइसो हाइट और इसको बोलते हैं आइसो आइसोप्लुवियल लाइन। तो इसको आपको ध्यान रखना, कंफ्यूज नहीं होना है, आइसो हाइट और आइसोप्लुवियल में कंफ्यूज नहीं होना। ऑप्शन आपका A is the correct answer of this question. आयोग ने गलत आंसर दिया है, इसका दिया आंसर क्या दिया, डी दिया, लेकिन आप इसको सही कर लीजिएगा सर, आपका क्या होगा, ए होगा। ये बोल रहा है इक्वल डेप्थ ऑफ रेनफॉल, नहीं नहीं, इसको आइसो हाइट बोलते हैं, इसको आइसो हाइट बोलते हैं, आइसोप्लुवियल लाइन नहीं बोलते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। ए इसका करेक्ट आंसर है। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Question number 42, the probable maximum precipitation is defined as. क्या बोल रहा है सर, आप जो है प्रोबेबल मैक्सिमम प्रेसिपिटेशन किस तरह से डिफाइंड होता है उसके बारे में पूछ रहा है। किसके बारे में पूछ रहा है आपका? प्रोबेबल मैक्सिमम प्रेसिपिटेशन, पीएमपी, क्या पीएमपी, प्रोबेबल मैक्सिमम प्रेसिपिटेशन कैसे डिफाइन करता है? हम लोग निकाल क्या रहे हैं, मैक्सिमम प्रेसिपिटेशन निकाल रहे हैं, यानी कि जो भी ऑप्शन में आपका मैक्सिमम जहां पे ऑप्शन है उस, उसको सही होने के चांसेस आपका बढ़ जाएगा। अब देखिए ये क्या बोल रहा है, ये देखिए द लोएस्ट और मिनिमम रेनफॉल, नो लोएस्ट तो होगा ही नहीं, जब हम लोग मैक्सिमम निकाल रहे हैं, प्रोबेबिलिटी निकाल रहे हैं कि कितना प्रेसिपिटेशन हो सकता है, तो लोएस्ट वैल्यू कैसे आएगा। बी ऑप्शन पढ़ते हैं, द ग्रेटेस्ट और extreme rainfall for a given duration that is physically possible over a station और ए बेसिन, ये हो सकता है आंसर सही। क्यों? क्योंकि ग्रेटेस्ट और एक्सट्रीम रेनफॉल की बात कर रहा है, जो आपका बेसिन है उसमें कितना ग्रेटेस्ट और एक्सट्रीम रेनफॉल होने की बात कर रहा है, तो ये ऑप्शन सही हो सकता है। आगे पढ़ते हैं, the rainfall over a basin which would produce flood flow with high risk of being exceeded, no, the recognition that there is a physical lower limit of the amount of precipitation, ये भी गलत है, यानी ऑप्शन आपका क्या हो गया, बी आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो गया। जो आपका प्रोबेबल मैक्सिमम प्रेसिपिटेशन है वो क्या होता है सर, ग्रेटेस्ट और extreme rainfall for a given duration that physical possible over a station और ए बेसिन। ये क्या बताता है, ग्रेटेस्ट और एक्सट्रीम आपका ड्यूरेशन बताता है जो आपका गिवन बेसिन है उसके बारे में, तो ये आपको ध्यान रखना है। और इसको अगर ऑपरेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से और कैसे डिफाइन कर सकते हैं ये भी समझ लिए, कभी कभी पूछ देता है, from operational point of view probable maximum precipitation is is the rainfall occurs over the basin of flood flow of flood flow with no risk. Operational point view से इसको भी डिफाइन अपन कर सकते हैं, जो आपका रेनफॉल हुआ, फ्लड फ्लो हुआ, लेकिन उसमें कोई भी किसी भी तरह का रिस्क नहीं है, इस हिसाब से आपका मैक्सिमम प्रोबेबल प्रेसिपिटेशन को आप डिफाइन कर सकते हैं। ओके, जो आपका मैक्सिमम एक सेकेंड, जो आपका प्रोबेबल मैक्सिमम प्रेसिपिटेशन है are found by two methods. दो मेथड से इसको हम लोग निकाल सकते हैं। कौन कौन सा मेथड सर जानते हैं इसको? सबसे पहला मेथड आपका है मेट्रोलॉजिकल मेथड। क्या है? मेट्रोलॉजिकल मेथड। इससे अपन निकाल सकते हैं मैक्सिमम प्रोबेबल मैक्सिमम प्रेसिपिटेशन। दूसरा आपका है, दूसरा क्या है? स्टैटिस्टिकल मेथड। स्टैटिस्टिकल मेथड से हम लोग निकाल सकते हैं। जो इसको हम लोग निकालते हैं, इसका फॉर्मूला एग्जाम में पूछा हुआ है, जो इसमें निकालते हैं sir P bar plus K sigma, ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। जब आप मैक्सिमम प्रोबेबल मैक्सिमम आप निकालेंगे, क्या मैक्सिमम प्रोबेबल निकालेंगे तो आप किसके स्टैटिस्टिकल मेथड से निकालते हैं, तो P bar plus K into sigma. P bar क्या है यहाँ पे? मीन रेनफॉल है। सिग्मा क्या है? स्टैंडर्ड डिविएशन है। फॉर्मूला पुट करिएगा, आंसर आ जाएगा, न्यूमेरिकल पूछता है। और सर आपका के जो है आपका फ्रीक्वेंसी फैक्टर है। तो आपको ध्यान देना है जो आपका प्रोबेबल मैक्सिमम प्रेसिपिटेशन है पीएमपी है, दो मेथड से हम लोग निकाल सकते हैं, एक मेट्रोलॉजिकल मेथड है और एक स्टैटिस्टिकल मेथड है, इससे हम लोग निकाल सकते हैं। तो पीएमपी बराबर होता है P bar plus K into sigma. जो आपका पी बार है क्या मीन रेनफॉल है, सिग्मा स्टैंडर्ड डिविएशन और के आपका फ्रिक्शन, फ्रीक्वेंसी फैक्टर है। तो आपको ये सब डेटा भी आपको ध्यान रखना है। ओके, चलिए आंसर तो आपका क्या हो गया यहाँ पे, answer B is the correct answer of this question, B is the correct answer. चलिए अगले क्वेश्चन में मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 43। ये देखिए क्या बोल रहा है, the Penman, the Penman's evapotranspiration equation is based on. जो आपका पेनमैन्स एवोपोट्रांसपायरेशन इक्वेशन है किस पे बेस्ड है, इसके बारे में पूछ रहा है। तो किस पे बेस्ड है ये आपको ध्यान रखना है। आपको बेस है energy balance and mass transfer पे। किस पे? Energy balance and mass transfer पे आपका ये बेस्ड है जो पेनमैन इक्वेशन है, ठीक है। एनर्जी बैलेंस और मास ट्रांसफर पे आपका ये बेस्ड है। आपका जो पीईटी पेनमैन्स इक्वेशन जो है, Penman's equation is used to find potential evapotranspiration.
जिसको मैं बोलता हूं पीईटी। ध्यान रखना है कि पेंसमेंट इक्वेशन जो है आपको किसको पोटेंशियल इवेपोट्रांसपिरेशन निकालने के लिए काम आता है, किस पे बेस्ड है, ये आपका energy balance and mass transfer approach पे बेस्ड है। तो ऑप्शन आपका डी क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। ओके, चलिए D is the correct answer. अगले क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर 44, ए रेनफॉल ऑफ 1.6 सेंटीमीटर, यानी आपका पी की वैल्यू दे दिया है 1.6 centimetre occurred in 5 hour, T जो दे दिया है आपका कितना, 5 आवर दे दिया है। स्टॉर्म फाइव इंडेक्स वाज इतना आपका क्या दे दिया, फाइव इंडेक्स दे दिया है कितना आपका 0.20 centimetre per hour. What was the, what was and नहीं, what was the rainfall excess, आपसे पूछ रहा है सर रेनफॉल एक्सेस आप बता दीजिए। तो आपको मैंने क्या बताया था, जो आपका फाइव इंडेक्स होता है ये बताया था कि आपको जो रेनफॉल हुआ उसमें से हम लोग रन ऑफ माइनस कर देंगे अपॉन इसको टाइम से डिवाइड कर देंगे तो आपका फाइव इंडेक्स यहां से आपका निकल के आ जाएगा। सिंपल फार्मूला है, सब कुछ दिया हुआ है। आपको क्या पूछ रहा है यहां से, आपसे आपका रन ऑफ पूछ रहा है, जो आपको रेनफॉल एक्सेस हुआ वो पूछ रहा है। ध्यान से दीजिए, देखिएगा ये क्या है सर, फाइव इंडेक्स आपका कितना दिया हुआ है, फाइव इंडेक्स दिया हुआ है आपका 0.20 इक्वल टू पी कितना दिया हुआ है देखिए 1.6 सेंटीमीटर, कितना 1.6 centimetre minus R upon T कितना दिया हुआ, 5 आवर दिया हुआ है, कितना 5 आवर दिया हुआ। इसको जब आप सोल्व करिएगा 0.20 इंटू 5 1.6, ये आ रहा आर इक्वल टू आ रहा है, आर इक्वल टू आ रहा है 0.6 सेंटीमीटर। ये आपका आंसर हो गया। सिंपल फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना कि फाइव इंडेक्स बराबर होता है क्या, precipitation minus excess rainfall run off जो हुआ अपॉन जो टाइम ऑफ स्टॉर्म जो हुआ उससे डिवाइड कर दीजिए। सब कुछ दिया हुआ है आपका वैल्यू आप निकाल दिया वहां से, एक्सेस रन ऑफ निकाल दिया 0.6 सेंटीमीटर, 0.6 सेंटीमीटर कितना सी आपका क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा। मैंने इसके बारे में आपको फर्स्ट लेक्चर में पूरा डिटेल बता दिया है कि फाई इंडेक्स क्या होता है, डब्ल्यू इंडेक्स क्या होता है, इन्फिल्ट्रेशन कैपेसिटी क्या होता है, कैसे इसका डेरिवेशन होता है, क्या कंसीडर करते हैं क्या नहीं करते, मैं सारा बता दिया हूं आपको। बस ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। चलिए C is the correct answer of this question. Okay चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग पढ़ते हैं 45। Which of the following evaporimeter is adopted by Indian standard, क्या Indian standard IS 5973 1970 for estimation of evaporation. जो आपका जो इंडियन स्टैंडर्ड जो आपका है जिससे आपका क्या निकालते हैं, क्या निकालते हैं, पैन कोएफिशिएंट निकालते हैं। तो उसमें जो पूछ रहा है जो आपका जो एवोपोरीमीटर है उसका डायमेंशन आपसे पूछ रहा है किसके लिए, इंडियन स्टैंडर्ड के लिए। तो आप ध्यान दीजिएगा पैन कोफिशिएंट निकालने के लिए दो तरीका है, एक आपका क्या है, आपका एक इंडियन स्टैंडर्ड मेथड है और एक क्लास ए पेन है। तो आपके यहाँ से पूछा इंडियन स्टैंडर्ड के बारे में, क्या है, आईएस के बारे में, इंडियन स्टैंडर्ड पेन के बारे में पूछा है। इसमें जो हम लोग लेते हैं डायमेंशन, जो डाया लेते हैं, एक सेकेंड, जो डाया लेते हैं हम लोग 122 सेंटीमीटर लेते हैं, और आपका डाया के बाद आपका क्या हाइट जो डेप्थ लेते हैं, कितना लेते हैं हम लोग, डेप्थ लेते हैं, ये लेते हैं आपका फिफ्टी ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, और इसका जो कोफिशिएंट पेन कोफिशिएंट कितना लेते हैं, जो पेन कोफिशिएंट हम लोग लेते हैं 0.80 लेते हैं। ये आपसे पूछा है। तो आईएस पेन के लिए कितना हम लोग लेते हैं सर, डाया हम लोग लेते हैं कितना, आपका यहाँ पे दिया हुआ मीटर में दिया हुआ 122 सेंटीमीटर, और आपका क्या, आपका डेप्थ दिया हुआ है 25.5 सेंटीमीटर, और आपका कोफिशिएंट जो लेते हैं क्या पेन कोफिशिएंट लेते हैं 0.80। अगर आपसे क्वेश्चन में आगे पूछ दे फॉर क्लास ए पेन, तो आपको ध्यान रखना है जो डाया होता है 120.7 सेंटीमीटर होता है, और आपका डेप्थ जो होता है, क्या डेप्थ जो होता है आपका 25 सेंटीमीटर होता है, और पेन कोफिशिएंट जो होता है, पेन कोफिशिएंट होता है आपका 0.70 होता है। ये सब डेटा सर आपको क्या रखना है, ध्यान रखना है, ये डेटा आपको ध्यान रखना है। ये क्वेश्चन में आपसे पूछा है, मैंने आपको क्लास ए पेन के बारे में बता दिया। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, pan A of 1.22 metre in diameter and 25.5 centimetre in depth, यानी ऑप्शन ए क्या हो गया आपका करेक्ट हो गया। इससे क्या करते हैं, आपका पेन कोफिशिएंट रहेगा पता, उससे हम लोग क्या लेक एवोपरेशन निकाल सकते हैं, क्या लेक एवोपरेशन निकाल सकते हैं। तो हम लोग नेक्स्ट देखेंगे कि इसका क्या इंप्लीमेंटेशन है क्वेश्चन में, आगे देखते हैं। चलिए इसका ए क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर 46 देखिए, calculate the evaporation in mm from the lake if the pan evaporation. आपका पैन एवोपरेशन कितना दिया हुआ है आपका 50 एमएम दिया हुआ है, एंड पैन कोफिशिएंट जो आपका सीपी दिया हुआ है 0.80 दिया हुआ है, यानी 0.80 दिया। अभी मैंने क्या बताया, इंडियन स्टैंडर्ड पेन के बारे में बोला है, सीपी कितना 0.80 दिया हुआ है। आपका क्या पूछ रहा है, लेक एवोपरेशन बता दीजिए, क्या लेक एवोपरेशन, ये होगा आपका सीपी इंटू आपका क्या पैन एवोपरेशन। तो सीपी कितना दिया हुआ ध्यान दीजिए 0.80 इंटू ईपी कितना दिया हुआ पचास, आठ पचास चालीस, तो आपका आ जाएगा चालीस आ जाएगा एमएम में।
इसका ये इंप्लीमेंटेशन है। क्वेश्चन में क्या है, आपको ये वैल्यू दे दिया है। कभी-कभी क्वेश्चन में क्या करता है ना, आपको पेन कोएफिशिएंट नहीं देगा, नाम बता देगा सर इंडियन स्टैंडर्ड है या क्लास ए पेन है। तो आपको ये वैल्यू याद रखना चाहिए कि आपका इंडियन स्टैंडर्ड के 0.80 और क्लास ए के लिए 0.70, वहां से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो लेक एवोपरेशन हम लोग निकाल सकते हैं। इसका जो आईएस कोड है लेक एवोपरेशन का कितना है, six nine three two six nine six nine three nine उन्नीस सौ बिरानवे, ये आपका आईएस कोड है, ध्यान रखिएगा। सिक्स नाइन थ्री नाइन उन्नीस सौ बिरानवे आपका क्या है, आईएस कोड है। चलिए ये सब आपको डेटा आंसर क्या हो गया, यहीं आपका आंसर आ गया। बस आपको फॉर्मूला ध्यान रखना कैसे कन्वर्ट करते हैं, ये जो आपका कोएफिशिएंट है लेक एवोपरेशन निकालने के में काम आता है। Okay, B is the correct answer of this question. चलिए question number 47, a one day rainfall of 18 hour at station S was found to have a return period. Return period कितना दिया था, टी से हम कर रहे हैं, रिटर्न पीरियड को हम लोग टी से डिनोट करते हैं। आपका कितना दिया हुआ, 50 इयर्स दिया हुआ है। आगे आप the probability that one day rainfall of this will not occur at a station S during next 50 year. आपको क्या निकालना, प्रोबेबिलिटी निकालना है जब आपका क्या एक दिन भी आपका क्या होता है 50 साल में ऑकर नहीं होता, इसका आपको प्रोबेबिलिटी आपको निकालना है। आप ध्यान से समझिए, जब आपका टी दिया हुआ रहता है तो प्रोबेबिलिटी कैसे निकालते हैं सर, हम लोग वन बाई टी रेसिप्रोकल कर देते हैं, जो रिटर्न पीरियड रहता है उसका रेसिप्रोकल कर देते हैं तो आपका प्रोबेबिलिटी आ जाता है। ये आ गया आपका कितना, वन अपॉन फिफ्टी। फिर प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉन अकरेंस क्या हो जाएगा, प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉन ऑकरेंस जिसको हम क्यू से डिनोट कर रहे हैं, ये क्या हो जाएगा सर, वन माइनस पी हो जाएगा। क्या वन माइनस पी हो जाएगा, यानी कि क्या हो जाएगा यहाँ पे वन माइनस वन अपॉन फिफ्टी हो जाएगा। ये आप सोल्व करिएगा तो फोर्टी नाइन अपॉन फिफ्टी आ जाएगा। ये नॉन ऑकरेंस की प्रोबेबिलिटी आ गया, ये ऑकरेंस की प्रोबेबिलिटी आ गया और ये नॉन ऑकरेंस की आपकी प्रोबेबिलिटी की वैल्यू आ गया forty nine upon, forty nine upon fifty. अब इसका एक यहाँ पे कंसेप्ट है, समझिए। Probability of occurrence R times in n successive year. Direct formula भी यूज कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा इसको समझ लिए कहां से आता है ये चीज। तो इसका आप निकालिएगा P, क्या P, P R N N C R into P R upon Q N minus R. ये आप पढ़ते होंगे प्रोबेबिलिटी जब मैथमेटिक्स में पढ़ते हैं तो यहाँ आपको ये फार्मूला परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन में आप देखते होंगे। एक सेकेंड, ये आपको ध्यान रखना, ये फार्मूला यहां से सारा फार्मूला क्या होता है यहीं से डिराइव आपका होता है। क्या पी आर एन बराबर होता है एन सी आर, क्या एन सी आर पी की पावर आर इंटू क्यू की पावर एन माइनस आर। जो एन सी आर होता है इसको कैसे सोल्व करते हैं आप, आप इसको सोल्व करते हैं sir N factorial upon N factorial, इसको आप कैसे सोल्व करते हैं N factorial upon N minus R factorial upon R factorial. इसको हम लोग सोल्व इस तरह से करते हैं। ये किसके लिए हो गया सर, आर टाइम्स आपका क्या हुआ, आपका ऑकरेंस हुआ कितने एन सक्सेसिव ईयर में, इस हिसाब से इसको निकाल दिए। अब यहीं पे पूछता है probability of non occurrence, non occurrence in n successive year. जब इसको हम लोग यहां लिखेंगे इसका जो फॉर्मूला निकल के आता है आपका क्या, पी जीरो एन, ध्यान से समझिएगा, ये क्या है कि ये ऑकरेंस हुआ ही नहीं तो आर की वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इन सक्सेसिव ईयर में आपका क्या ऑकरेंस जीरो हुआ। जब इसको आप सोल्व करोगे तो N C zero into P की पावर जीरो इंटू क्यू की power N minus R, R कितना है सर, जीरो है, तो यहाँ पे एन माइनस हम जीरो लिख दे रहे हैं। तो आपका पी जीरो एन का फॉर्मूला आपका निकल के आएगा क्या, क्यू की पावर एन। क्या निकल के आता है, क्यू की पावर एन, यानी प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉन ऑकरेंस जो आपने निकाला क्यू, उसका पावर एन कर दीजिएगा तो आपका प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉन ऑकरेंस आपका निकल जाएगा कि इतना साल में आपका क्या प्रोबेबिलिटी होने के चांस कम है। तो यहां से इसको और क्या क्या बोलते हैं सर, इसको बोलते हैं हम लोग रिलायबिलिटी बोलते हैं, और क्या बोलते हैं, एश्योरेंस बोलते हैं। ये नाम से भी कई बार एग्जाम में बोल देता है, क्योंकि इतना लंबा क्वेश्चन नहीं दिया, सिंपल पूछ देगा सर रिलायबिलिटी आप बता के निकाल निकाल के बताइए, तो सिंपल क्यू की पावर एन कर दीजिएगा, वहां से आपका निकल जाएगा। एक चीज इसमें और पूछता है, probability of occurrence at least at least one in n successive year.
जब ये क्वेश्चन पूछे तो इसका फॉर्मूला आपका आएगा P बराबर आ जाएगा क्या, वन माइनस क्यू की पावर एन। ये आपको ध्यान रखना है। इसको हम लोग और दूसरे नाम से जानते हैं, इसको बोलते हैं रिस्क बोलते हैं। क्या रिस्क बोलते हैं, ये ध्यान रखना है। इसको रिस्क से आपको बोल देगा कि रिस्क आप निकाल के बताइए, जब आपका सारा डेटा दिया रहेगा रिस्क निकाल के दिए, या आपको देगा बर्ड, आपको क्या देगा, एटलीस्ट आपका एक टाइम आपका क्या होगा, ऑकरेंस होने की पॉसिबिलिटी है इन सक्सेसिव ईयर में। तो ये दोनों वर्ड आपको ध्यान रखना है, या तो एटलीस्ट वन बोल दे या फिर आपको रिस्क बोल दे, वन माइनस क्यू की पावर एन कर देंगे तो हम लोग यहां से निकाल देंगे। चलिए हम लोग क्या हम लोग से क्वेश्चन में क्या पूछा है, हम लोग का क्वेश्चन में क्या है, क्यू की पावर एन आया है जब आपका क्या है probability of non occurrence in n successive year. इसी यही आपसे क्वेश्चन में पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है कि आप बताइए will not occur at station S during next fifty years, मतलब नॉट ऑकरेंस हो रहा है। तो अभी आपने क्या देखा, क्यू की पावर एन हम लोग निकाल, निकाले फॉर्मूला में, तो क्यू आपका निकल के आया कितना, देखिए forty nine upon forty nine upon fifty, और एन कितना है सर, एन कितना है आपका, एन दिया हुआ है आपका कितना, फिफ्टी दिया हुआ है। तो आप यहां से आराम से निकाल सकते हैं, सोल्व करिए, forty nine upon fifty power fifty, ये आ रहा है सर zero point three six four, कितना आ रहा है zero point three six four one इतना आ रहा है, इतना प्रोबेबिलिटी आपका आएगा। ऑप्शन देखिए कौन सा आ रहा है, जीरो पॉइंट थ्री सिक्स फोर, यानी डी आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो गया। क्वेश्चन तो आपका यहीं पे खत्म हो गया, लेकिन ये सब एक्स्ट्रा जो जानकारी है आपको कहां से फॉर्मूला है ये आपको पता होना चाहिए कि प्रोबेबिलिटी निकालेंगे जब आर टाइम्स एक्सीड करिए एन सक्सेसिव ईयर में, तो एन सी आर पी की पावर आर इंटू क्यू की power n minus r. NCR को कैसे सोल्व करते हैं, ऐसे सोल्व करते हैं n factorial upon n minus r factorial into r factorial. यहां से एनसीआर की वैल्यू निकाल लिए, और वहीं पे पूछता है probability of non occurrence in n successive year, तो आप यहां से सोल्व किए क्यू की पावर एन। यही आपसे क्वेश्चन में पूछा, इसी को बोलते हैं रिलायबिलिटी या एश्योरेंस बोलते हैं। उसी तरह से हम लोग निकाले probability occurrence at least one, यानी एक बार आपका अगर ऑकरेंस हुआ इन सक्सेसिव ईयर में तो कैसे निकालेंगे, P equal to one minus Q की पावर एन, इसको और दूसरा नाम से रिस्क भी बोलते हैं। ओके चलिए सी आपका क्या हो गया, सॉरी डी आपका क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया, D is the correct answer, D is the correct answer. चलिए आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। अगले क्वेश्चन में मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 क्या बोल रहा है sir, in plain area the rain gauge density prescribed by IS 4987 1994, कितना आपका प्लेन एरिया है तो आप बताइए कितना आप रेन गेज आपका, कितने एरिया में आप रेन गेज आप लगाओगे, ये आपसे पूछा प्लेन एरिया के लिए। तो ध्यान दीजिएगा, ये आपका क्या है, वन स्टेशन पर किलोमीटर स्क्वायर कितना हम लोग देंगे। अगर आपका एरिया क्या है, अगर आपका area heavy rainfall, heavy rainfall या आपका क्या हो सकता है, हिली एरिया हो सकता है, अगर ये है तो आप जो है ना 130 किलोमीटर स्क्वायर एरिया में एक रेन गेज आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा। 130 किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में आपका वन स्टेशन आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा। ये किसने दिया, आईएस कोड ने दिया। कौन सा, 4987 1994 ने। दूसरा मॉडरेट एलिवेटेड एरिया कितना, 1000 मीटर तक, इसका अगर हो तो हम लोग देंगे 260 से कितना, 260 से 320, कहां तक देंगे हम लोग, दो सौ, 260 से 390 किलोमीटर स्क्वायर एरिया में आपको एक रेनगेज स्टेशन प्रोवाइड करना पड़ेगा। तीसरा, अगर आपका प्लेन एरिया है, क्या प्लेन एरिया है तो आपको 520, अगर आपका प्लेन एरिया है तो 520 किलोमीटर स्क्वायर एरिया में आपको एक रेनगेज स्टेशन आपको ध्यान रखना है। इससे क्या है कि बहुत सारे एग्जाम में क्वेश्चन आता है, आपको बस एक बार पढ़ लीजिए कि अगर हैवी रेनफॉल है या हिली एरिया है तो आपको 130 किलोमीटर स्क्वायर एरिया में आपको मिनिमम एक रेनगेज स्टेशन आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा। वहीं पे मॉडरेट एलिवेटेड एरिया है, कितना हजार मीटर तक है तो हम लोग 260 से 390 किलोमीटर स्क्वायर एरिया में एक आपको रेन, रेन स्टेशन देना पड़ेगा। वहीं पे अगर प्लेन एरिया है तो 520 किलोमीटर स्क्वायर एरिया में एक आपको देना पड़ेगा। तो आप किसके बारे में पूछा, आपसे पूछा प्लेन एरिया में 520 किलोमीटर स्क्वायर एरिया में एक आपको देना है, तो 520 देखिए क्या नियरेस्ट वैल्यू 500 किलोमीटर स्क्वायर, यानी बी आपका करेक्ट आंसर हो गया। इससे न्यूमेरिकल भी पूछता है, एरिया दे देगा आपका, मान लीजिए 10,000 एरिया दे दिया, 20,000 एरिया दे दिया, प्लेन एरिया बोल दिया और पूछा कितना नंबर ऑफ रेनगेज आप इंस्टॉल करोगे, तो उसका आप न्यूमेरिकल भी हम लोग आगे देखेंगे। इसका बी क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन में मूव करते हैं। For rain gauge station A B C D in a catchment area recorded, आपका ए का कितना दिया हुआ है, ए का दिया हुआ है आपका 20 सेंटीमीटर, बी का दिया हुआ है आपका 25 सेंटीमीटर, सी का दिया हुआ है आपका 22 सेंटीमीटर और डी का दिया हुआ है आपका कितना, डी का दिया हुआ है आपका 15 सेंटीमीटर। ये आपका जो रेन गेज स्टेशन है ए बी सी डी लगा हुआ है कैचमेंट एरिया में, वहां पे आपका इतना रेनफॉल आपका हुआ उसका वैल्यू आपको दे दिया, ठीक है। If there thousand weight are, मतलब इसका वेट भी दे दिया आपको, क्या इसका वेट भी दे दिया क्वेश्चन में, 0.3 इसका दे दिया आपका, 0.3 इसका, 0.4 इसका, 0.1 और इसका दे दिया आपको 0.2। Then what is the average depth of rainfall of the catchment? Average depth पूछ रहा है, यानी कि आपका मीन, आपका मीन रेनफॉल निकालना है। पी बार कैसे निकालेंगे sir? P one A one plus P two A two plus P three A three upon A one plus A two plus A three. ये फॉर्मूला आपको मैंने बताया था, थाइजन पॉलीगन जब पढ़े थे उसमें हम लोग बताया था कि हम लोग मीन प्रेसिपिटेशन इस तरह से निकालते हैं। A one A two A three जो है ये आपका क्या है, वेटेड है, वेटेड, वेटेड वेट है, क्या है इसका वेट, वेट दिया हुआ है। इसको और भी क्या नाम से बोलते हैं, थाइजन पॉलीगन और क्या बोलते हैं, वेटेड एरिया मेथड भी बोलते हैं। अब कुछ नहीं, क्वेश्चन में आपका ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है, वेटेड एवरेज लेना है, तो यहाँ से आपका फॉर्मूला में पुट करिए twenty two into zero point three plus twenty five into zero point four plus twenty two into twenty two, twenty two into twenty two into zero point one plus और क्या है fifteen into fifteen into zero point two upon A one A two A three. इसको आप और भी कर लीजिएगा, P four A four upon plus A four, मतलब चार दिया हुआ, मैं तीन का लिखा था, चार को आप यहाँ पे और राइट कर सकते हैं और एन, एन टाइम्स तक आप ले जा सकते हैं जितना आपसे वहां पे दिया हुआ है, ठीक है। तो आप देखिए zero point three plus zero point four plus zero point one plus zero point two, जब इसको आप सोल्व करिएगा तो आपका आएगा zero point three plus zero point four plus zero point one plus zero point two. नीचे का वैल्यू आपका वन आ रहा है, ऊपर का वैल्यू जब आप सोल्व करिएगा, ऊपर का जब वैल्यू आप सोल्व करिएगा तो यह आपका आ रहा है कितना, twenty one point two upon one centimetre आ रहा है। ये आपका आंसर हो गया कितना, 21.2 सेंटीमीटर, यानी बी आपका क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। बस आपको ध्यान रखना है कि आपका ये formula P one A one plus P two A two plus P three A three plus P four A four, क्या P four A four upon A one plus A two plus A three plus A four कर देंगे तो आपका क्या मीन निकल जाएगा आपका 21.2। आई होप आपको क्लियर होगा, बी आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो गया। ओके, चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 50 देखते हैं। Pluviometer and ombrometer is used to measure, क्या प्लूवियोमीटर एंड ओम्ब्रोमीटर किस क्या मेजर करता है, तो आपको क्या मेजर करता है, रेनफॉल मेजर करता है। क्या रेनफॉल मेजर करता है, और किस चीज से रेनफॉल मेजर करते हैं हम लोग, हाइटोग्राफ से।
ये सब जो है इसमें ये सब इंस्ट्रूमेंट से हम लोग क्या करते हैं, रेनफॉल को मेजर करते हैं। तो ये तो सबको पता रहता है, लेकिन ये जो दो, दो नाम है आपका प्लूरोमीटर एंड ओमरोमीटर, ये नया नाम है, इसको आपको ध्यान रखना है कि प्लूरोमीटर और ओमरोमीटर से हम लोग क्या रेनफॉल को मेजरमेंट करते हैं। यानी ऑप्शन क्या हो गया, ए आपका क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। ओके, चलिए आपका काम है रिविजन करके आइए, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। चलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, अगर आप फ्रेशर हैं, फर्स्ट टाइम प्रिपरेशन कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि एक साल में आप अच्छे से प्रिपरेशन कर लें और एक सीट अपना फिक्स करें, तो सबसे पहले आपका काम है Civil Engineering को पढ़िए। जब एक बार Civil Engineering आपकी कंप्लीट हो जाएगा तो कोई भी एग्जाम आप कंप्लीट कर सकते हैं। तो उसको स्मूथ बनाने के लिए AEC plus different different courses लाया है। अगर आप एईजी का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए क्या है, विजय बैच, इसमें आपको टेक्निकल नॉन टेक्निकल पूरा पढ़ाया जाएगा। वहीं पे आपके लिए SSC je 2024 का अगर टारगेट कर रहे हैं तो बैच वन है, इसमें सीबीटी वन सीबीटी टू आपको टेक्निकल नॉन टेक्निकल पूरे पढ़ाया जाएगा। इसमें लाइव प्लस रिकॉर्डेड है, अगर आप किसी कारणवश से आप लाइव नहीं देख पाए तो आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में लेक्चर अवेलेबल हो जाएगा। एमपीपीएससी एई के लिए क्या है, प्रहार बैच है, और India's most awaited vacancy RRB JE के लिए क्या है, तेजस बैच है। कौन सा तेजस बैच, इसमें कंप्लीट आपको प्रिपरेशन सीबीटी वन की कराई जाएगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग क्या है कि बच्चे को क्या है कि टेक्निकल बहुत अच्छा होता है कि नॉन टेक में वीक होते हैं, और एसएससी का लेवल आप देख रहे हैं डे बाय डे क्या इंक्रीज हो रहा है, तो उसको क्या है कि आपको अभी से ही उस पर मेहनत करने की जरूरत है। तो AEC Plus आपके लिए क्या लाया है, नॉन टेक महापैक लाया है, इसमें आप कंप्लीट नॉन टेक की प्रिपरेशन आप यहाँ से कर सकते हैं। एक बैच है टारगेटेड बैच है SSC je 2024 के लिए, इसमें क्या है सर, आपको डिजिटल बोर्ड पे रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेगा, तो आप इसको भी देख सकते हैं। और एक इशू रहता है कि सर हमें क्या है सब्जेक्ट को रिकॉल करना है, एग्जाम में तीन महीना बचे हैं और सब्जेक्ट को रिवाइज करना, क्योंकि रिवीजन आपको एग्जाम से पहले इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो उसके लिए AEC Plus लाया है आपके लिए, क्या फास्ट ट्रैक बैच लाया है 2024 के लिए। आप एसएससी एग्जाम अगर लिख रहे हैं तो इसमें आपको टेक्निकल नॉन टेक्निकल पूरी आपको मिल जाएगा। क्रिप्स माइनर में नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, पीडीएफ आपको मिल जाएगा, आप यहाँ से रिकॉल करिए सब्जेक्ट को, रिवाइज करिए, देन टेस्ट लगाइए। ये सब बातें हो गई कि आपने पढ़ाई अब कर ली, अब आपको मेन कंसर्न रहता है क्वेश्चन लगाना, क्योंकि क्वेश्चन आप जब तक नहीं लगाइएगा आपको क्या सिलेक्शन होगा नहीं। तो जो टीसीएस आज का जो क्वेश्चन आजकल बना रहा है <coughs> वो क्या है, बहुत ज्यादा मतलब कि कुछ भी पूछ रहा है, क्वेश्चन रिपीटेशन नहीं हो रहा, कोडल प्रोविजन ज्यादा पूछ रहा है। तो ये जो टीसीएस फोबिया, जो टीसीएस का डर है, इसको दूर करने के लिए हम लोगों ने सारी मेहनत कर लिया है। हम लोगों ने एक जगह क्लब कर दिया, उसका नाम है प्रैक्टिस बैच। अगर आप जेई का टारगेट कर रहे हैं तो अभ्यास जेई बैच है, इसमें लगभग हम लोग कितना 5000 क्वेश्चन करने वाले हैं, यानी टीसीएस का सारे क्वेश्चन करने वाले हैं, साथ साथ स्टेट जेई का भी क्वेश्चन करने वाले हैं। टेक्निकल प्लस नॉन टेक्निकल आपको यहाँ देखने को मिलेगा। अगर आप दोनों टारगेट करना चाहते हैं एई जेई दोनों, तो अभ्यास एई जेई बैच है, इसमें हम लोग लगभग कितना 8000 क्वेश्चन से ज्यादा करने वाले हैं, यानी कि इसमें जो एडिशन आपका होगा पीएसयू का क्वेश्चन ऐड हो जाएगा, साथ में जितने स्टेट एई हुआ है सारा यहाँ पे क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। आप देख रहे होंगे जो सीरीज चल रहा है इसमें आपको पूरा डिटेल में आपको हर क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताया जा रहा है, जिससे आपको आने वाले एग्जाम में बहुत हेल्प होने वाला है। ओके, अगर आपका कोई पार्टिकुलर सब्जेक्ट वीक लगता है कि हमारा कोई पार्टिकुलर सब्जेक्ट वीक है तो उसके लिए आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में रिस्पेक्टिव ब्रांच के भी अवेलेबल है। सर ये सब मिलेगा कहाँ? ये आपको मिलेगा गूगल प्ले स्टोर पे जाइएगा, AEC Plus application आपको डाउनलोड करना है, वहां से मोबाइल वेरिफिकेशन कर लीजिए, देन आपको सारे कोर्सेज आपको दिखने लगेगा। अब आपकी बारी है, आप उसको मेहनत करिए कि हम किस कैटेगरी में लाई करते हैं, प्रैक्टिस चाहिए, क्रैश कोर्स चाहिए या फिर आपको थ्योरी पढ़ना है, उस हिसाब से आप कोर्स को इनरोल कर सकते हैं। ओके, ये जो पढ़ा रहे हैं सर पीडीएफ कहाँ मिलेगा? ये पीडीएफ आपको AEC Plus application के टेलीग्राम चैनल पे आपको ऐड हो जाना, यहीं पे आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, साथ साथ आपको इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपको यहाँ से अप टू डेट होते रहता है। ओके, आई होप आपको अच्छा आज का सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक करें, दोस्तों के बीच में शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को प्रेस कर लें, जिससे आपको टाइम टू टाइम इंफॉर्मेशन आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Bye bye, take care.